नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी? साथियों, आज हम English grammar के एक बहुत ही शानदार टॉपिक के बारे में बात करेंगे, modal, जो हर एग्जाम में पूछा जाता है, जिसमें इंग्लिश का अगर पोर्शन है किसी भी एग्जाम में तो उसमें modal ज़रूर रहेगा। साथियों, modal मूड शब्द से बना है, जिसका अर्थ है मनोदशा या भाव। भाई वाक्य में भाव क्या कह रहा है, वाक्य का भाव क्या है, किस अर्थ में कह रहा है, अगर वो अर्थ हम समझ लेते हैं तो हमें पता लग जाएगा इसमें चार ऑप्शनों से कौन सा modal आएगा। तो साथियों, सर्वप्रथम जो modal हमारे सामने है वो है कैन। ये देखो, नाम तो आपने सुने होंगे, can, could, may, might, shall, should, will, would, must, must not, use to, ought to, dare not, dare, need not. ये तो आपने सुने ही होंगे नाम तो। तो शुरुआत में कैन। देखो साथियों, वाक्य में अगर सामर्थ्य, सामर्थ्य यानी कैपेबिलिटी, अगर सामर्थ्य कैपेबिलिटी दिखा रहा है, योग्यता बता रहा है कि भाई जैसे Ram is so strong, Ram बहुत ही मजबूत है, that he can win the race, इसलिए वो रेस जीत सकता है। तो ये क्या दिखा रही है, उसकी योग्यता, पावर। ये वाक्य उसकी पावर दिखा रहा है, स्ट्रेंथ दिखा रहा है कि वो बहुत मजबूत है, इसलिए वो रेस जीत सकता है। कैपेसिटी है उसमें, और थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी दिखाता है, सैद्धांतिक संभावना। और सबसे इंपॉर्टेंट इनफॉर्मल परमिशन के बारे में, जैसे अपन बोलते हैं ना can I come with you, क्या मैं आपके साथ आ सकता हूँ। इनफॉर्मल दोस्तों में आपस में बोलते हैं इनफॉर्मल। और फॉर्मल के लिए तो आप सभी को पता है मे का यूज में लेते हैं, may I come in sir, school में बोलते हैं ना, हम शुरू से बोलते हैं may I come in sir, तो वो उस जगह मे का प्रयोग करेंगे। बाकी अगर हमें इनफॉर्मल परमिशन, औपचारिक अनुमति चाहिए तो can I come with you ऐसे बोलते हैं, तो कैन का प्रयोग करेंगे। समझ में आया? अगर वाक्य में सामर्थ्य, योग्यता, शक्ति, ताकत, क्षमता और अनौपचारिक अनुमति बोल रहा है, इनफॉर्मल परमिशन बोल रहा है, वाक्य में ये बता रहा है कि इस व्यक्ति में ये क्षमता है, ये कर सकता है, हैं, तो उस जगह कैन का प्रयोग करेंगे। और इनफॉर्मल अनौपचारिक अनुमति के लिए भी कैन का प्रयोग हम करते हैं। साथियों आगे चलते हैं, कैन समझ में आया? आगे चलो, आगे ध्यान देंगे। कुड, कुड देखो पास्ट ऑफ कैन है, कैन का पास्ट है, यानी पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए ये अगर बोलता है, पोलाइट रिक्वेस्ट होती है विनम्र निवेदन, पोलाइट रिक्वेस्ट होता है विनम्र निवेदन। अगर हम किसी से निवेदन करें कि could you lend me some money please, क्या आप मुझे थोड़ा सा पैसा दे सकते हो प्लीज, अगर हम विनम्र किसी से निवेदन करते हैं तो उस जगह कुड आएगा। अगर वाक्य में विनम्र निवेदन की बात है, विनम्र निवेदन के अगर वाक्य में बात है तो हम कुड का प्रयोग करेंगे। आप सभी को पता है कुड का प्रयोग करेंगे। अब देखो साथियों, मे, मे क्या बोलता है, पॉसिबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी है, यानी कि संभावना बताता है। मे संभावना बताता है, इट मे रेन टुडे, आज बरसात हो सकती है। इट मे रेन टुडे, आज बरसात हो सकती है। क्या बता रहा है, पॉसिबिलिटी और प्रोबेबिलिटी, तो क्या आएगा, मे आएगा। आज बरसाती है, इट मे रेन टुडे। अनौपचारिक अनुमति के लिए, फॉर्मल परमिशन के लिए भी यूज में लेते हैं। औपचारिक अनुमति, औपचारिक अनुमति के लिए, सॉरी अनौपचारिक अनुमति के लिए तो कैन का प्रयोग करेंगे। औपचारिक अनुमति के लिए may, may I come in sir, ऐसे बोलते हैं हम किसी को अभिशाप देने के लिए, कर्स देने के लिए, विश करने के लिए और ब्लेसिंग देने के लिए, यानी अभिशाप यानी किसी को कर्स देने के लिए, अभिशाप देने के लिए, विश देने के लिए, किसी को बधाई देने के लिए, ब्लेसिंग देने के लिए भी मे का प्रयोग करते हैं साथियों। समझ में आया भाई? मुख्यतः हम मे का प्रयोग संभावना बताने के लिए करते हैं। इट मे रेन टुडे, आज बरसात हो सकती है, संभावना बता रहे हैं। औपचारिक अनुमति बता रहे हैं, मे आई कम इन सर, क्या मैं आ सकता हूँ सर, तो ये औपचारिक अनुमति है। We work hard so that we may pass, ये संभावना है साथियों, संभावना बताने के लिए। आगे चलते हैं, आगे माइट, माइट देखते हैं। माइट रिमोट पॉसिबिलिटी, माइट साथियों पास्ट ऑफ मे है, मे का पास्ट है। रिमोट पॉसिबिलिटी है, बहुत कम संभावना बताता है। देखिए हम बात कर रहे थे मे, मे बताता है संभावना। इट मे रेन टुडे, आज बरसात हो सकती है, ये संभावना है, बादल दिख रहे हैं, आज बरसात हो सकती है, लेकिन क्षीण संभावना यानी बहुत कम संभावना बताता है। Remote possibility might, might remote possibility बताता है साथियों, क्षीण संभावना।
भाई we work hard so that we might pass, ये कम संभावना है, अगर हम मेहनत करेंगे तो शायद पास हो जाएँगे। साथियों कम संभावना बताने के लिए रिक्वेस्ट विथ हेजिटेशन, हिचकिटा, हिचकिचा के साथ, हिचकिचाते हुए बात करते हैं ना, हिचकिचाते हुए किसी से रिक्वेस्ट करते हैं कि ये मेरा काम कर दो, तो माइट यूज में लेंगे हम। समझ में आया? फिर सेल पे चलो। प्रोमिस किसी से वादा करने के लिए, किसी को धमकी देने के लिए, किसी को चेतावनी देने के लिए हम सेल का प्रयोग करते हैं। वादा करने के लिए प्रॉमिस, थ्रेड, डिटर्मिनेशन और वार्निंग। वार्निंग देने के लिए यानी कि किसी को चेतावनी देने के लिए हम जो है सेल का प्रयोग करते हैं। If you don't return my money you shall be killed, तुम मारे जाओगे अगर मेरा पैसा वापस नहीं दिया तो, मैं तुम्हें मार दूँगा अगर मेरा पैसा वापस नहीं दिया तो। तो इस जगह सेल का प्रयोग करेंगे, I shall kill you. समझ में आया साथियों? आगे चलते हैं शुड पे। देखो शुड है जो वो एडवाइस, सजेशन और मॉरल ड्यूटी के लिए आता है। एडवाइस देने के लिए, किसी को सजेशन करने के लिए और मॉरल ड्यूटी के लिए। You should do this work, तुम्हें ये कार्य करना चाहिए। एडवाइस दे रहे हैं हम उस पर, हम उसको बाध्य नहीं कर रहे हैं, एडवाइस देने के लिए। You should obey your parents, तुम्हें अपने माता पिता की माननी चाहिए, एडवाइस देने के लिए। किसका प्रयोग करेंगे? शुड का। अब विल देखिए साथियों, विल के बारे में बात करेंगे। विल का हम जब प्रयोग करते हैं तो थ्रेट, किसी को धमकाने के लिए, किसी को चेतावनी देने के लिए, इरादा पक्का हो तब, कमांड आदेश देने के लिए, फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए। फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए मैंने पहले भी आपको बताया है कि फॉर्मल जो रिक्वेस्ट है उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? मे का करते हैं। किसका करते हैं? मे का करते हैं। विल का भी कर सकते हैं। फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए हम विल का प्रयोग भी कर सकते हैं। और किसी को इरादा बताने के लिए, फॉर्मल परमिशन के लिए, will you please help me, औपचारिक निवेदन के लिए, क्या तुम मेरी मदद करोगे, फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए भी, फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए भी हम क्या कर सकते हैं? विल का प्रयोग करते हैं साथ ही फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए। और फॉर्मल परमिशन के लिए मे का प्रयोग करते हैं और फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए विल का प्रयोग करते हैं। फॉर्मल रिक्वेस्ट के लिए किसका? विल का। और फॉर्मल परमिशन के लिए मे का प्रयोग करते हैं। I will help you surely, पक्का इरादा बताने के लिए, डिटर्मिनेशन बताने के लिए हम विल का प्रयोग करते हैं, इरादा बताने के लिए। चेतावनी देने के लिए I will kill you धमकी देने के लिए हम विल का प्रयोग करते हैं साथ। आगे चलो वुड पे। पोलाइट रिक्वेस्ट पास्ट हैबिट, भाई विनम्र निवेदन के लिए और पुरानी आदतें बताने के लिए हम वुड का प्रयोग करेंगे। He would smoke in his youth, ये अपने यूथ के समय से ही स्मोक करता आ रहा है, यानी पुरानी आदत हम बता रहे हैं, तो वुड का प्रयोग करेंगे। विनम्र निवेदन के लिए भी हम वुड का प्रयोग करेंगे, पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए भी। मस्ट, अब ये मस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, मस्ट सरल भी है और इम्पोर्टेंट भी है। अगर आप पे बाध्यता हो, अगर आप पे निश्चितता हो, अनिवार्यता हो, ये करना ही है, तो उस जगह मस्ट का प्रयोग करते हैं। ये नेसेसिटी है, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, ये ऑब्लिगेशन है, यानी आपके ऊपर अगर बाध्यता है, निश्चितता है, अनिवार्यता है, तो हम मस्ट का प्रयोग करेंगे। समझ रहे हो आप? You must go there, आपको वहाँ जाना चाहिए। You must take medicine regularly to get well soon, तुम्हें निश्चित रूप से रेगुलरली मेडिसिन लेनी चाहिए जल्दी ठीक होने के लिए। तो इस जगह मस्ट का प्रयोग करते हैं साथियों। मस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी जहाँ पे बाध्यता हो, किसी कार्य को करने की बाध्यता हो, अनिवार्यता हो, उस जगह मस्ट का प्रयोग करेंगे। और जिस जगह किसी कार्य को करने की अनिवार्यता, बाध्यता ना हो और बिल्कुल नहीं करना है, तो मस्ट नॉट का प्रयोग करेंगे। You must not smoke here, तो मस्ट नॉट का प्रयोग करेंगे, मस्ट नॉट। समझ में आया? You must not smoke here, यानी कि आपको निषेधता बतानी है, यहाँ पे स्मोक नहीं करना है, और बाध्यता बतानी है, निश्चितता, अनिवार्यता बतानी है, तो मस्ट का प्रयोग करेंगे। समझ में आया साथियों? भाई यूज टू, अब बात आती है use to. Use to, use to का साथियों हम प्रयोग करते हैं पास्ट हैबिट दिखाने के लिए। यूज टू की जगह हम वुड का प्रयोग भी करते हैं। अगर पास्ट हैबिट बतानी है, पास्ट हैबिट बतानी है, भाई पास्ट में ऐसे करता था, तो हम यूज टू का प्रयोग करते हैं। He used to smoke in his youth, वो अपने यूथ के समय पर पीता आ रहा है, वो अपने यूथ के समय तक स्मोक करता आ रहा है, स्मोक करता आ रहा है, तो किस चीज़ का? यूज टू का प्रयोग करेंगे, smoke. He used to drink in his youth, वो अपने यूथ के समय तक, समय से पीता आ रहा है।
drink. He used to smoke, smoke करता आ रहा है यूथ के समय इन हिज यूथ, तो यूज टू का प्रयोग करेंगे। पास्ट हैबिट दिखाने के लिए यूज टू की जगह हम वुड का भी प्रयोग करते हैं और यूज टू का भी प्रयोग कर सकते हैं। समझ में आया साथियों? ओट टू, अब ओट टू होता है, ओट टू के स्थान पर हम शुड का प्रयोग भी करते हैं, आपको पता है। सजेशन, नैतिक दायित्व बताने के लिए ओट टू का प्रयोग करते हैं। नीड नोट का, you need not go there, आप वहां नहीं जा सकते, नीड नोट का प्रयोग करेंगे। डेयर, डिटर्मिनेशन, साहस बताने के लिए, how dare you touch me, उस जगह हम डेयर का प्रयोग करेंगे साथियों। ये थे modal आसान भाषा में, समझ में आए होंगे। अगर थोड़ा बहुत समझ में नहीं आया तो आप इस वीडियो को वापस देख सकते हैं, समझ में आ जाएगा। धन्यवाद साथियों।